आप देख रहे हैं समाचार एजनसी अफ इंडिया में साइन नियूज नमस्कार दोस्तों समाचार एजनसी अफ इंडिया की साइन नियूज में लिम्टी की लाल टैन के 623 एपिसोड में एक बार फिर आपका स्वागत है आज हम चर्चा करने जा रहे हैं चुनाओ आयोग के द्वारा चुनाओ की खोशना कर दी गई है बज गई है रणभेरी अवांचनी आरोप प्रत्यारोपों पर कैसे लगपाईगी लगाँ साथ चर्णों में चुनाओ होने हैं 47 दिन तक कई प्रत्याशियों के भाग एवियम बंद रहेंगे 47 दिन का समय बहुत होता है लिम्टी की लाल टैन के 623 एपिसोड में पर फिर आपका स्वागत है अठारवी लोकसभा के लिए मुनादी हो चुकी है इसके बाद इस बार लोकसभा की 543 सीटों के लिए 7 चर्णों में चुनाओ होंगे लगभग 47 दिन तक अनेक प्रत्याशियों का भाग एवियम में कैद रहेगा मतगर्ना 4 जून को होगी पहला चरण का मतदान 19 अप्रेल दूसरे चरण का मतदान 26 अप्रेल तीसरे चरण का मतदान 7 मई 4 तेरा मई और पाच्वा 20 मई छटवा 25 मई सात्वा और अंतिम चरण एक जून को होगा मद्दान एक जून को संपन होगा सात्वे और अंतिम चरण का चुनाओ की गोशना के साथ ही आदर्श आचरन सहिता प्रभावी भी हो गई है इस बार 18 से 19 आयो वर्ग की 85 लाख महिला मद्दाता है इसके अलावा 19 से 19 साल के मद्दाताओं की संख्या 19 करोर 44 लाख है 25 साल से अधिक आयो वर्ग के मद्दाता घर से ही मद्दान कर सकेंगे जैसी विदान सभा में कुछ राजियों में सुईदाय दी गई थी मद्दान के बारे में हम बता दें पहले चरण है तो चुनावी प्रक्रिया 20 मार्च को हरंब होगी इसका नोटिफिकेशन जाड़ी 20 मार्च को होगा नमंकन दाखिल करने की अंतिम तिथी 27 मार्च नमंकन पत्रों की चांच अगले दिन 28 मार्च को की जाएगी और मत्दान 19 अपरेल को होगा तीसरे चरण के लिए नोटिफिकेशन 12 अपरेल को जारी होगा नमंकन दाखिल करने की अंतिम तिथी 19 अपरेल और नमंकन की जाच 20 अपरेल तसा मत्दान 7 माई को होगा है चौते चरण के लिए नोटिफिकेशन 18 अपरेल नमांकन दाखिल करने के अंतिमतिती 25 अपरेल नमांकनों की जाच 26 अपरेल को एक दिन बाद ही जाच हो जाती है मत्तान 13 माई को संपन होगा पाचवे चरण की अगर हम बात करें तो पाचवे चरण के लिए नोटिफिकेशन 26 अपरेल को नामांकन दाखिल करने की अंतिम तिथी 3 मई नामांकन पत्रों की जाच 4 मई को होगी और मतदान 20 मई को संपन होगा छटवे चरण के लिए नोटिफिकेशन 29 अपरेल को जारी होगा नामांकन दाखिल करने की अंतिम तिथी 6 मई होगी नमंकन पत्रों की जाच 7 मई को हो और मतदान 25 मई को किया जाएगा मतदान 25 मई को संपन होगा साथवे और अंतिम चरण के लिए नोटिफिकेशन 7 मई को नमंकन दाकिल करने की अंतिम तिथी 14 मई नामबांकन पत्डों की चाँच पंद्रा मई और मतदान एक जून को समपल होगा इन सारे साथ चर्णों के पत्दानों की मतगडना चार जून को किजाएगी यह था चुनाओी कारकरम जो चुनाओी के दुरह जारी किया गिया अब बात की जाए चुनाओं के दौरान होने वाली गफलतों के बारे में दरसल चुनाओं के दौरान प्रत्याशियों के दौरा मतदाताओं को लुबाने लिजाने और अपने प्रत्यादियों की सांख खराब करने के लिए तरह तरह के जतन किये जाते हैं इन पर नजर कैसे रखी जाएगी राश्ट्री प्रादिशिक इस तर के मीडिया संस्थानों पर तो नजर रखी जा सकती है पर छोटे छोटे जिले विकासखंड तहसीलों में जो मीडिया है उस पर नजर कैसे रखी जाएगी यक्ष प्रशन यही खड़ा होता है दरसल छोटी जगों पर जो मीडिया है उस पर नजर आप नहीं रख सकते क्योंकि तैसील इस्तर ब्लाउक इस्तर और आज संचार कांती का योग है संचार कांती की योग में आप इस बात को जानते होंगे कि सोशल मीडिया का जमान है हर जिले में वैसे तो मीडिया प्रमान एवं निग्रानी समीती जिसे MCMC कहा जाता है कगटन किया जाता रहा है इस समीती द्वारा उस छेतर में चल रहा है मीडिया से नाध्याओं पर नजर रखी जाती है पिछले दो तीज चुनाओं में अगर देखें तो कुछ जिलों में MCMC का गठन तो हुआ पर समीतियों में स्थानी स्थानी स्थार के पत्रकारों का समावेश नहीं किया गया जबकि यह सबसे ज़्यादा जरूरी है स्थानी स्थार पर किस तरह से खबरें ट्विस्ट की जाती ही किस तरह से मद्दाओं को प्रभावित किया जाता है इस पर नज़र रखने की बहुत ज़रूरत है इसके अलावा जिसके मन में जो आरा है वो च्छाप रहा है यह नहीं सोशल मीडिया का जमाना है इसके चलते मन मर जी की खबरें कथित तोर पर योटूब चैनल चलाने वाले पत्रकारों के द्वारा दिखा दी जाती है जिला इस तर पर सोशल मीडिया पर आखिर नजर कौन रख पाएगा नबे के दशक में समाचार पत्रों की जबर जुस्त बार आई हुई थी इसका कारण ये था कि समाचार पत्रों का पंजियन पूरी तरह निशल को हुआ करता था और बहुत हसान नबे के दशक में था बाद में थोड़ा सा क्लिष्ट किया गया काफी सारे चेक्स लगाए गए इसी तरह पर जैसान अबे के दशक में अकबार निकला करते हैं इसी तरह पर वरतमान में वेब पोर्टल्स और योटूब चैनल्स की भरमार है इन में से कितने प्रमानिक हैं और कितने वेब पोर्टल्स या योटूब चैनल्स के नाम पर माइक आईली लेकर पत्रकाईटा के पेशे को बदनाम करने वाले कितने लोग हैं ये पता करना बहुत आसाल नहीं सीधे शब्दमें ये कहा जाए कि देशीगी अर्थात असली श्रमजीवी पत्रकारों डाल्डा अर्थात नकली पत्रकारों में भेद करना बहुत मुश्किल है ये काम जिला सतर पर कलेक्टर या नुभागी अदिकारी राजस्व के दोरा बहुत हसानी से किया जा सकता है चुनाओ हायो को चाहिए कि नेताओं के लिए भी प्रत्थक से गाइड लाइन जारी की जाए ताकि आपसी स्वहाद्र पूरी तरह बना रहा है और इसके लिए उस गाइड लाइन का कड़ाई से पानन भी सुनिश्चित कराने की जरूरत है इसके साथ ही दनबल बाहुबल प पत्याशी के द्वारा वास्तों में किये गए खर्च की बारी की से जाँच चाहिद ही कि जाती हो। फिलहाल इतना है अगर आपको समाचार एजिंसियाफ इंडिया की साइन यूज में लिम्टी की लाल टेंग पसंद आ रही हो या अरने ख़बरे पसंद आ रही हो तो आप इने लाइक सब्सक्राइब को शियर जरूर कीजिए साथी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताईए कि आपको ये सारी ख़बरें कैसी लग रही हैं अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो समाचार एजिंसियाफ इंडिया की वेबसाइट या साइन ये उसके न्यूज चैनल पर जाकर रेसे देख सकते हैं समाचार एजिंसियाफ इंडिया की सही होगी अखलेश दुबे की साथ लिम्टी की लाल टेंगा 624 वा एपीसोड लेकर बहुत ज़्यल्द हम हाजिर होंगे फिलाल आपसे जाज़त लेना चाहेंगे जैहिंद करते हैं झाल झाल